नमस्कार, आप देख रहे हैं samridhi news CHANNEL और मैं हूं अशोक तिवारी। अ, इस वक्त आरा नगर निगम का जो चुनाव है बहुत जल्द होने वाला है और तमाम जितने भी अ, प्रत्याशी हैं जो अपने आप को अ, कह रहे हैं कि नहीं अब की बार चुनाव मुझे लड़ना है, या फिर यहाँ की आम आम जनता जिन लोगों को अ, चाह रही है कि ये हमारे मेयर होते तो अच्छा होता, ये हमारे उप महापौर होते तो अच्छा होता, ये हमारे महापौर होते तो अच्छा होता, तो ये तमाम लोग जिन लोगों को जागरूक कर रही है, जिन लोगों को जगाने का काम कर रही है कि आप चुनाव लड़े, आपसे बेहतर प्रत्याशी कोई नहीं हो सकता है, तो उस तरह के तमाम लोग अ, खड़े हैं और अ, अपने आप को अ, बता रहे हैं और लोगों को कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि यदि हम यहाँ के महापौर बनते हैं तो क्या-क्या हम आरा नगर निगम में क्या-क्या व्यवस्था लाने वाले हैं। अ, ये तमाम चीज़ों पे अ, लोग अपना अ, फोकस कर रहा है। तो इस वक्त अभी हमारे साथ एक युवा नेता है मुकुल यादव, और मैं आपको बता दूं कि मुकुल यादव शायद ही कोई ऐसा होगा आरा नगर निगम के अंतर्गत जो इनको नहीं जानता होगा, चूँकि युवा नेता तो हैं ही, सामाजिक कार्यों में अ, इनकी संलिप्तता ज़्यादा रहती है। किसी भी तरह का सामाजिक कार्य हो और मुकुल यादव को यदि पता चल जाए तो वहाँ जाके और अ, उसमें अपनी भागीदारी पेश करते हैं। इस वक्त हमारे साथ है और अपने आप को अ, अ, mare prtyasi के रूप में ये भी सामने आने वाले हैं। इनका भी है कि लोगों से मुझे सुनने को मिला कि ये भी mare prtyasi हो सकते हैं। कहाँ तक क्या सच्चाई है और क्यों चुनाव लड़ना चाहते हैं, इनसे हम जानेंगे। जी, स्वागत है, कैसे?
जी, सबसे पहले तो आपके माध्यम से सभी दर्शकों को हम धन्यवाद करना चाहते हैं और अपना बात उन लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं कि बतौर जो नगर निगम में जो बदलाव आया है चुनावी प्रक्रिया में 2022 जिसको कहा गया है, तो उसमें अब सीधे जनता मेयर का चुनाव करेगी। पहले सिलेक्टेड मेयर हुआ करते थे, 45 वार्ड पार्षदों के मेयर हुआ करते थे, और अब वो सिर्फ पार्षदों के मेयर नहीं होंगे, वो पूरा आरा नगर निगम क्षेत्र अंतर्गत 45 वार्ड के एक एक लोगों के मेयर होंगे और एक एक लोगों की जवाबदेही उस चुने हुए इलेक्टेड मेयर पे होगी। सिलेक्टेड मेयर पर तो सिर्फ 45 लोगों का दबाव रहता था, लेकिन इलेक्टेड मेयर जो होंगे वो लगभग पौने तीन लाख जनता के मेयर होंगे और वो उनके जो सपने हैं, विकास का जो सपना है, उसको पूरा करने वाले होंगे। और मैं उसमें मैं भी एक उम्मीदवार के बतौर उम्मीदवार के तौर पे जनता के बीच में जाने का काम करूंगा और बतौर प्रत्याशी के रूप में मैं आपके बीच में इस में चैनल के माध्यम से सबको सूचित कर रहा हूं। और जी।
अच्छा मुकुल जी, जानना चाहेंगे कि सरकार का इस तरह का डिसीजन की अब की बार आम जनता के बीच से मेयर होंगे, यानी कि जनता चुनेगी कि महापौर कौन होंगे, उप महापौर कौन होंगे, तो ये डिसीजन जनता का होगा। अब वार्ड की ये स्थिति, जो वार्ड पहले चुना करते थे लोग, तो वैसी स्थिति अब नहीं रह जाएगी। इस तरह का, चूंकि अभी तक तो किसी तरह का नोटिफिकेशन, फाइनल नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है, लेकिन एक नोटिफिकेशन ऐसा आया है जिससे है कि नहीं आम जनता के बीच से मेयर होंगे, आम जनता ही चुनेगी, वही मेयर या जो भी डिप्टी मेयर होंगे वो होंगे। तो इससे आपकी ब- प्रसन्नता कितनी है, कैसा मतलब क्या क्या लग रहा है?
जैसे ये तो पूरे बिहार के शहरी क्षेत्रों में, निकाय क्षेत्रों में अब ये तय हो चुका है, बिहार सरकार ने ये निर्णय ले लिया है, स्वागत योग्य कदम है कि पूरे देश के तर्ज पे जैसे अन्य प्रदेशों में जनता सीधे मेयर का चुनाव करती है, डिप्टी मेयर का चुनाव करती है, मेयर का चुनाव करती है, वार्ड पार्षद का चुनाव करती है, उसी तरीके से अब बिहार में भी चूँकि बदलाव आ रहा है और निश्चित सरकार ने देखा होगा विगत कुछ सालों से जब ये सिलेक्टेड मेयर हुआ करते थे तो भ्रष्टाचार और खरीद फरोख्त या कुछ जनप्रतिनिधियों की भागीदारी रहती थी कि कोई कहीं जाता था, कोई कहीं जाता था, जिससे बिहार की बदनामी होती थी। और उसको दूर करने के लिए हो सकता है कि सरकार ने अपने लेवल से इस तरह का प्रावधान लाया है कि अब सिलेक्टेड नहीं, अब इलेक्टेड मेयर होगा, जनता का मेयर होगा।
अच्छा मुकुल जी, चूँकि जानना चाहेंगे, तमाम जनता भी जानना चाह रही है, चूँकि जिस तरह आप लोगों ने जब वार्ड पार्षद के द्वारा मेयर चुनने की बात की जा रही थी तो उस समय आपकी पूरी टीम ने मिलके और अभी जो वर्तमान मेयर हैं उनको आप लोगों ने सपोर्ट किया और मेयर बनाया है और मैक्सिमम काम आप लोग देख रहे हैं। क्या लगता है कि अब की बार कंपटीशन के दौर में आपकी उनकी लड़ाई रहेगी या फिर आपके लड़ने से वो बैठ जाएंगे?
नहीं नहीं, लड़ाई तो किसी की नहीं रहेगी। हमारी लड़ाई सीधे भ्रष्टाचार और विकास विरोधी ताकतों से होंगी। सिर्फ भ्रष्टाचार विरोधी और विकास विरोधी ताकतों से हमारी लड़ाई सीधी होगी। अब उसमें भ्रष्टाचार का चेहरा कौन होगा, विकास विरोधी चेहरा कौन होगा, ये अब जनता तय कर चुकी है। मैं विकास और सिर्फ विकास में विश्वास रखने वाला एक चेहरा बनके अपने लोगों के बीच में जा रहा हूं और जनता विकास और सिर्फ विकास मुकुल के चेहरे में देख रही है। मैंने कभी भी जात पात नहीं किया, मैंने कभी शहर में विकास में कोई बाधा नहीं उत्पन्न किया। जब बतौर एक हमारे स्वजातीय महापौर हुआ करते थे और उसके बाद बतौर इस बार वर्तमान जो महापौर हैं वो हमारे तो स्वजातीय है नहीं, मगर हम लोगों ने विकास को चुना। हम लोगों ने कहा कि जात पात से ऊपर उठकर कुछ काम करना चाहिए, तो हम लोगों ने इस शहर को एक मैसेज देने का काम किया था। लेकिन हम लोगों ने जो मैसेज दिया वो शत प्रतिशत धरातल पर नहीं उतरा। जो हमारी सोच थी कि शत प्रतिशत विकास धरातल पर उतरे, उसमें निश्चित कि हमारा भी चयन कुछ प्रतिशतों में कम रहा। तो हम विकास को लेकर जनता के बीच में जा रहे हैं, भ्रष्टाचार को लेकर जनता के बीच में जा रहे हैं।
अच्छा अच्छा
अब जनता इसकी मालिक है।
अच्छा मुकुल जी, चूँकि आपने स्वजातीय की बात की, चूँकि मैं नहीं चाहता था इसका जिक्र करें, लेकिन आपने कहा तो मैं जानना चाहूँगा कि अभी यदि सुनील यादव का चेहरा सामने आता है, अवधेश यादव का चेहरा सामने आता है, ये और भी लोग आएंगे, तो वैसी स्थिति में क्या लगता है कि जातिगत वोट आपको मैक्सिमम मिल पाएंगे या फिर आपने और भी जाति में अपनी पैठ बनाई है या उस तरह का आपका व्यक्तित्व रहा है, क्या कहना चाहेंगे?
जैसे जाति से तो मेरी पहचान है नहीं, लेकिन मेरे नाम के अंत में जो टाइटल लगा हुआ है उससे लोग कुछ अपने स्तर से कुछ पता कर लेते हैं और सोच लेते हैं, लेकिन जात से हट के एक सोच है, मुकुल यादव एक सोच है और जो तमाम जातियों के बीच में जाना जाता है उस सोच को लेके, न कि यादव को लेके। हमने तो कभी जात पात नहीं किया, कोई भी आंदोलन रहा हो, कोई भी धरना रहा हो, विकास में कोई योगदान रहा हो, स्वास्थ्य के क्षेत्र में कहीं भी हमारी आवश्यकता रही हो, हमने हमेशा जात से हट के हमने वहाँ पर अपनी उपस्थिति को दर्ज कराया है। और निश्चित है कि मैं यादव जाति से आता हूँ और अपने चहेते लोगों के दिलों में रहता हूँ। ठीक है, हमारी जाति के जो लोग हैं वो हमको थोड़ा सा ज़्यादा पसंद करते हैं, हमारे व्यवहार से प्रभावित रहते हैं। और ये जो पूर्व के महापौर और स्वजातीय लोग हैं, जनता सबको खारिज कर चुकी है, इसीलिए वो अभी तक सड़क पर नहीं उतरे हैं। मुकुल यादव लगातार सड़कों पे रहा है, आंदोलनों में रहा है और लगातार रहेगा। लेकिन बतौर महापौर जिनके पास एक बहुत सा सिस्टम है, बहुत सारे लोग हैं, उनको जनता खारिज कर चुकी है और वो हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं कि पुनः जनता के बीच में जाए, इसलिए कि जनता तो सवाल करेगी और सवाल का जवाब तो उनके पास है नहीं। उन्होंने सिर्फ अपने कार्यकाल में सिर्फ भ्रष्टाचार को बढ़ावा दिया है, क्षेत्रवाद को बढ़ावा दिया है। बतौर महापौर का क्षेत्र नहीं होता है, उनके लिए सारे नगर निगम के लोग अपने होते हैं, सारा क्षेत्र उनका अपना होता है। कोई मेयर बना तो अपने क्षेत्र में विकास कर रहा है, दूसरा मेयर बना वो अपने क्षेत्र में विकास कर रहा है। ये नहीं होना चाहिए, इस परिपाटी को बदलना है। मेयर पौने तीन लाख जनता का होगा, उसके लिए पकड़ी चौक भी उतना महत्वपूर्ण होगा जितना मोती टोला महत्वपूर्ण होगा, चंदवा भी उतना ही महत्वपूर्ण होगा जितना गोंडा रोड महत्वपूर्ण होगा, बलबतरा भी उतना ही महत्वपूर्ण होगा जितना सिंघई होगा। तो हम अपने कार्यकाल में क्षेत्रवाद को कभी बढ़ावा नहीं देंगे, व्यक्तिवाद को कभी बढ़ावा नहीं देंगे। संपूर्ण नगर निगम के पैंतालीसों क्षेत्र का एक समान विकास होगा, चेहरा देख के विकास नहीं होगा। ए टू जेड लोग मुझे पसंद करते हैं और ए टू जेड लोगों का विकास होगा।
अच्छा, कुछ लोगों का कहना है कि मुकुल यादव अपराधी तत्व के आदमी हैं या फिर दबंग हैं, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
तो आपको आ, मतलब कि जनता के सवालों से और आंदोलनों से भागने वाला भगोड़ा महापौर चाहिए। हम आरा जिस चीज के लिए जानी जाती है, जिसके लिए लोग विश्व स्तर पर इसका मिसाल देते हैं, तो आप चाहते हैं कि एक भगोड़ा मेयर चुने कि जनता से भागे, उनके सवालों से भागे। हम पर कोई दबंगई का आपराधिक आरोप नहीं है। आंदोलनों का दो चार केस है, कोई मुआवजा का केस है। अभी हमने मौलाबाग में गायत्री मंदिर मोड़ के पास एक आंदोलन किया, जिसमें एक लड़का मनीष कुमार पाल एक्सीडेंट करके मर गया था। हम सड़क पर बैठे दो घंटा, हमने उसको मुआवजा दिलवाया। हमने तो नहीं कहा कि सरकार आप केस मत करिए, अगर आपको लगता है कि इससे विधि व्यवस्था प्रभावित हुई है तो आप केस करिए, हम तो चाह रहे हैं। तो हम पर इसी तरह का एक दो केस है, आपराधिक केस कोई नहीं है। हमने किसी से कभी किसी तरह से ना धमकाया है, ना किसी को प्रभावित किया है, ना रंगदारी किया है। जनता सब कुछ जानती है। तो बस हम एक ही लाइन में कहना चाहेंगे कि अगर जनता तय करेगी, क्या भगोड़ा अगर मेयर चाहिए तो इसके लिए तो आप स्वतंत्र हैं कुछ भी कहने के लिए।
यानी यानी कि आपको विश्वास है कि अब की बार जनता मुकुल यादव को महापौर के रूप में देखना चाहती है।
ये तो शहर के लोग डिसाइड कर चुके हैं। हर प्लेटफॉर्म पे जन जन के पास, आप किसी भी चाय के दुकान पे चले जाइए, पान के दुकान पे चले जाइए, व्यापारी के पास चले जाइए, जनता में बस एक ही आवाज है, मुकुल यादव। क्योंकि हमने सामाजिक और राजनीतिक जीवन में लगातार लोगों से संपर्क किया है, उनको मदद किया है। कोई व्यक्ति ठेकेदारी किया वो महापौर बनना चाहता है, कोई जमीन बेच रहा है वो महापौर बनना चाहता है, किसी का ट्रैक्टर का एजेंसी है वो महापौर बनना चाहता है, किसी का छड़ सीमेंट का होलसेल का दुकान है वो महापौर बनना चाहता है। तो हम तो अपील करेंगे उन तमाम लोगों से कि समय आ गया है बदला लेने का, घरों से निकलिए, घर में बैठ के विकास की बात और गलत लोगों को कोसने से नहीं होगा। सक्रिय राजनीति में कदम से कदम मिला के चलिए और ऐसे लोगों को मुंह तोड़ जवाब दीजिए। घर में बैठ के राजनीति करने से नहीं होगा, सड़क पर उतरना पड़ेगा, अपने हक को छीनना पड़ता है। किसी ने कहा है, किताबों में लिखा है कि हक मांगने से नहीं मिलता है, हक छीनना पड़ता है। और ये तमाम लोग जिनका राजनीति से किसी तरह का सरोकार नहीं रहा है, आंदोलनों से किसी तरह का सरोकार नहीं रहा है, जो अपने व्यापार के लिए इस शहर में जाने जाते हैं, जब वो महापौर के प्रत्याशी बन सकते हैं तो सामाजिक और राजनीतिक व्यक्ति महापौर का प्रत्याशी क्यों नहीं बन सकता है। मुकुल यादव ने लंबा समय दिया है समाज में और राजनीति में, और मैं बतौर महापौर का प्रत्याशी हूं और लोगों का प्रत्याशी हूं और मैं जीत के आऊंगा, हंड्रेड परसेंट दावा के साथ कह रहा हूं। जिस दिन परिणाम आएगा उस दिन पुनः आपसे मेरी मुलाकात होगी।
अच्छा, यदि यहाँ की जनता ने मुकुल यादव को महापौर बना दिया तो आपने क्या सोचा है? आपका कुछ रोड मैप होगा, आपने सोचा होगा कि अपने आरा निगर जो नर, नगर निगम है जिस स्थिति में है इसे बेहतर करने के लिए आपकी कुछ प्लानिंग होगी, आपने क्या
सरकार की भी प्लानिंग है, लोगों की भी प्लानिंग है, मेरा मैनिफेस्टो भी बनने वाला है। हमने बहुत सारे बड़े बड़े विद्वानों से, शहर के बुद्धिजीवियों से, हर तरह के लोगों को हमने एक इस तरह का दिया है कि आप जनता का एजेंडा क्या होगा, जनता का मैनिफेस्टो क्या होगा। हर वार्ड में अलग अलग समस्याएं हैं, लेकिन जो समस्याएं पैंतालीसों वार्ड में हैं वो जल निकासी का है, कि सारे क्षेत्रों में जल निकासी की जो समस्या है वो एक समान है। तो सबसे पहले जल निकासी के लिए आउटफॉल नालों का निर्माण बृहद पैमाने पर किया जाएगा। सीवरेज का, ड्रेनेज का जो व्यापक अर्बन डेवलपमेंट क्षेत्र में विकास होना चाहिए, उस सारे कार्यों का डीपीआर बनकर तैयार है, मगर किसी में हिम्मत नहीं है उसको लागू करा के और शहर धरातल पर उतारने की, क्योंकि उसमें भ्रष्टाचार करने के लिए मिलेगा नहीं। तो हम सबसे पहले शहर के सिस्टम को, ड्रेनेज सिस्टम को, सीवरेज सिस्टम को, आउटफॉल नालों को दुरुस्त करेंगे। उसके बाद जो तर, बेतरतीब कॉलोनियां बन रही हैं उनको व्यवस्थित करने का काम करेंगे कि अभी तक जो हुआ सो हुआ, आगे से जो भी कॉलोनी बनेगी वो नगर निगम के मापदंड के अनुसार बनेगी। शहर को एक रिंग रोड की आवश्यकता है। हमारे स्थानीय विधायक और स्थानीय सांसद जो भारत सरकार में मंत्री भी हैं, ये सारे लोग उस दिशा में प्रयास कर रहे हैं। विपक्ष भी उसमें सकारात्मक भूमिका निभा रहा है और हम लोगों का भी योगदान उसमें नगर निगम के स्तर से बहुत अच्छा रहेगा कि शहर को हम लोग एक रिंग रोड दें, अच्छा सिस्टम दें, सीवरेज का, ड्रेनेज का, आउटफॉल नालों का, जो इस शहर को कोई नहीं दे पाया है।
अच्छा मुकुल जी, चूँकि चर्चाएं तो बहुत सारी चल रही है, लेकिन उस पर हम बात न करते हुए हम जानना चाहेंगे आपसे कि यदि ये आरा नगर निगम का सीट महिला के लिए रिजर्व हो गया तो फिर आप क्या?
जी जी, ये तो एक राजनीतिक मजबूरी होती है, सबके साथ मजबूरी है। अगर कोई क्षेत्र अगर महिला हो जाए, पिछड़ी जाति की हो जाए, अति पिछड़ी की जो हो जाए, दलित की हो जाए, तो हम लोगों ने एक राजनीतिक और सामाजिक जीवन जिया है और हम लोगों ने समाज में बहुत समय दिया है। मुकुल यादव जनता की पसंद है, उसी तरीके से अपने समाज में इस तरह की विचारधारा से जुड़े लोगों को हम चयन कराने का काम करेंगे और उन्हीं में से जो उसके लिए कैपेबल लोग रहेंगे उनको चुनकर हम जनता के बीच में और सामने लाने का काम करेंगे। मुकुल यादव मजबूती के साथ वैसे लोगों के साथ तन मन धन से खड़ा रहेगा। एक कदम लोगों को लगता होगा कि अपने लिए चुनाव लड़ेंगे तो ज्यादा मेहनत करेंगे, उनके लिए हम दुगनी ताकत से मेहनत करेंगे और ये बता देते हैं हम।
तो आप देख रहे थे युवा नेता और प्रखर समाज सेवी के रूप में जाने जाते हैं मुकुल यादव, जिनके द्वारा आपने देखा, इनका कहना है कि पूरी मजबूती के साथ नगर निगम का चुनाव हम लड़ेंगे, महापौर का चुनाव हम लड़ेंगे और लड़ेंगे ही नहीं, जिस तरह लोगों का विश्वास मुकुल यादव पे है तो निश्चित तौर से उस विश्वास पे खरे भी उतरेंगे और आरा की तमाम समस्याओं से लड़ने का काम करेंगे। हालांकि बहुत सारी बातों को इन्होंने रखा, इन्होंने ये भी बताया कि नेता वही होता है जो अपने लोगों के लिए लड़ सके, जो दब्बू हैं, जो मुंह छुपा के भागने वाले हैं, वैसे लोग को तो नेता बनने का कोई अधिकार ही नहीं है, वैसे लोग को नेता नहीं बनना चाहिए जो अपने लोगों के लिए आवाज़ नहीं उठा सके। हमारे साथ जो भी हुआ है या जो भी हमारे ऊपर केस हुए हैं या जो भी लोग मुझे दबंग कहते हैं, तो इसीलिए कहते हैं चूंकि मैंने अपने लोगों के लिए आवाज़ उठाया है, मैंने अपने लोगों के लिए लड़ा है। यदि अपने लोगों के लिए लड़ना दबंगई है तो मुकुल यादव तो बेबाक बोलने के लिए जाने जाते हैं, मैं दबंग हूँ।
स्पष्ट रूप से इन्होंने बताया कि अपने लोगों के लिए यदि लड़ना दबंगई है तो मैं दबंग हूं, और मैं यदि लोगों को लगता है कि अपने लोगों के लिए लड़ना अपराधी है तो मैं अपराधी भी हूं। तो इस तरह इन्होंने अपनी बातों को रखा और शहर को पूरे सिस्टमेटिक तरीके से ठीक करने का इन्होंने वादा भी किया, चूंकि इनको विश्वास है कि जनता मुझे महापौर बनाएगी। देखते रहिए samridhi news channel और लगातार इनके विकास के तमाम कार्यों को दिखाते रहेंगे और क्या होता है वो तो समय बताएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.